Hello BSc second year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc second year Botany के थर्ड सेमेस्टर में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है flowering plant identification and aesthetic characteristics. Student, इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं जो कि आपके एग्जाम पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से playlist मिल जाएगा। रिसेंट वीडियोस के अंदर हमने फैमिलीज़ को कवर किया था। आज के इस वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे family Rubiaceae के बारे में। इससे पहले हम सिक्स इंपॉर्टेंट फैमिली कवर कर चुके हैं जिसके बारे में आपसे एग्जाम पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, तो उन वीडियोस को भी आप लोग देख सकते हैं। Family Rubiaceae के बारे में एग्जाम पेपर में कई बार लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा गया है। इसे हम इक्सोरा फैमिली के नाम से भी जानते हैं। अगर आपसे लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जाए तो आप लोगों को कौन कौन से पॉइंट मेंशन करने हैं वो सब मैं इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। कौन सा डायग्राम इंपॉर्टेंट है, किस किस डायग्राम को आपको बनाना चाहिए एग्जाम पेपर में या रिटर्न कॉपी में, वो सब मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग हेडिंग डाल लीजिए सिस्टमेटिक पोजीशन। स्टूडेंट, यदि आप लोग बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। यदि आप न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंग जो आपका नया सिलेबस लॉन्च हुआ है 2021 में, अगर आप उसके अकॉर्डिंग भी पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग इस चैनल से जुड़ सकते हैं। Family Rubiaceae को डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर रखा गया है। क्लास डाइकोटिलेडन्स के अंदर, सब क्लास गैमेपोटेली के अंदर, ऑर्डर रुबियल्स के अंदर, जीनस रुबियसी के अंदर, या फिर अगर हम बात करें सीरीज के बारे में तो सीरीज इन्फरी के अंदर इसको रखा गया है। रीजन क्या है? डिवीजन एंजियोस्पर्मी के अंदर रखने का इसका सबसे बड़ा कारण है क्योंकि इसमें फ्लावर पाया जाता है। क्लास डाइकोटिलेडन्स के अंदर इसे इसलिए रखा क्योंकि इनके एम्ब्रियो में भी दो कोटिलेडन्स बनते हैं। साथ में इनकी पत्तियों के अंदर आप लोग ध्यान से देखेंगे लीफ के अंदर तो उसमें रेटिकुलेट वेनेशन देखने को मिलता है, यानी जो वेन्स है वो एकदम नेट लाइक एक जाल की तरह दिखाई देता है। सब क्लास गेमोपेटेली के अंदर रखा गया है। अभी तक हमने जो फैमिलीज को कवर किया था उसमें हमने जनरली क्या देखा कि सब क्लास पॉलीपेटेली के अंदर रखा जाता था। क्यों? क्योंकि उनके जो पेटल्स हैं वो फ्री थे। लेकिन गेमोपेटेली का मतलब है पेटल अब जो है इसमें फ्यूज है। तो ये जो Family Rubiaceae होती है इसमें जो फ्लावर पाए जाते हैं उनके पेटल फ्यूज होते हैं, इसलिए इसे हमने सब क्लास गैमोपेटेली के अंदर रखा है। इसके बाद अगर हम बात करें सीरीज को तो इसे सीरीज इन्फरी के अंदर रखा गया है क्योंकि इसमें ओवरी जो होती है वो इन्फीरियर होती है। ऑर्डर रुबियल्स के अंदर, जीनस रुबियसी। अब हम देखते हैं डिस्ट्रीब्यूशन यानी वितरण। इसके अंदर हमें क्या पता चलता है इस फैमिली के बारे में? इस फैमिली के बारे में हमें पता चलता है कि कितने जेनेरा है, कितनी स्पीसीज है, इंडिया में कितनी स्पीसीज है और ये कहाँ कहाँ पर पाई जाती है, इनका डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, वितरण क्या है, राइट। तो सिस्टमेटिक पोजीशन को मेंशन करने के बाद रिटर्न कॉपी में आपको हेडिंग डालना है डिस्ट्रीब्यूशन, जिसमें आपको लिखना है इस फैमिली के अंतर्गत लगभग 400 जेनेरा और 5000 स्पीसीज पाई जाती हैं। इस फैमिली में प्राय जो डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो वो वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन शो करते हैं, यानी इस फैमिली के जो मेंबर्स होते हैं वो पूरी दुनिया में पाए जाते हैं, राइट। इस कुल के यानी कि इस फैमिली के जो मेंबर्स होते हैं वो मुख्यतः ट्रॉपिकल रीजन में और कुछ टेम्परेट रीजन में भी पाए जाते हैं।
इंडिया में 76 जेनेरा और 274 स्पीसीज पाई जाती हैं, यानी कि 400 जेनेरा 500 स्पीसीज में से इंडिया में टोटल 76 जेनेरा पाए जाते हैं और 274 स्पीसीज पाई जाती हैं। अब हम देखते हैं स्टूडेंट वेजिटेटिव कैरेक्टर, जिसमें सबसे पहला पॉइंट आता है हैबिट, यानी स्वभाव। यानी इस कुल के अंदर, इस फैमिली के अंदर जो मेंबर्स आते हैं या पाए जाते हैं उनका हैबिट कैसा है, स्वभाव कैसा है। तो इस कुल के जो प्लांट होते हैं वो प्राय ट्रीज होते हैं, यानी कि बड़े-बड़े वृक्ष भी होते हैं, श्रब्स भी होते हैं और हर्ब्स भी पाए जाते हैं, जिनके स्टेम ग्रीन और सॉफ्ट होते हैं। इसमें जो प्लांट होते हैं वो क्लाइंबिंग एपिफाइटिक भी हो सकते हैं, राइट। और इस कुल के जो पौधे जैसे फॉर एग्जांपल मिर्मेकोडिया, मिर्मेकोडिया में ट्यूबर सदृश तना पाया जाता है तथा इनमें अनेक एक दूसरे से संबंधित गैलेरिया भी पाई जाती हैं, जिनमें कि चींटियां रहती हैं और इस प्रकार के पौधों को चींटी रागी कहते हैं, यानी कि मिर्मेकोफिलस। इन प्लांट तथा चींटियों में जो वास्तविक संबंध है, क्या रिलेशनशिप है इनके बीच, उसका पर्याप्त ज्ञान नहीं है। इसके बाद अगर हम रूट की बात करें, यानी कि जड़ों के बारे में बात करें, तो इन पौधों में यानी इन प्लांट के अंदर जो रूट पाया जाता है वो टैप रूट सिस्टम पाया जाता है। अगर हम स्टेम की बात करें, यानी तना कैसा होता है, तो तना इरेक्ट होता है, यानी कि सीधा होता है, वुडी होता है, यानी कि लकड़ियाँ पाई जाती हैं, और कभी-कभी हर्बेसियस होता है, यानी कि बिल्कुल सॉफ्ट होता है, ग्रीन होता है, सॉलिड भी होता है, और इसमें जो पर्वसंधि पर फूले हुए यानी कि स्वलन एज नोड्स होते हैं। इसके बाद अगर हम पत्तियों के बारे में यानी लीफ के बारे में बात करें कि इन मेंबर्स में लीफ किस प्रकार की पाई जाती हैं, तो पत्तियां बहुत ही सिंपल होती हैं, अपोजिट होती हैं, यानी कि जो मेन एक्सिस होता है उसके एक तरफ इधर एक तरफ इधर, यानी एक दूसरे के अपोजिट में पाई जाती हैं, राइट। वोल्ट के फॉर्म में भी पाई जाती हैं, स्टिपुलेट होती हैं, यानी कि स्टिप्यूल प्रेजेंट रहता है, एंटायर होती हैं और कभी-कभी टूथेड भी होती हैं। इनमें जो स्टिप्यूल्स होते हैं वो इंटरपिट्यूलर और इंट्रापिट्यूलर दोनों प्रकार के होते हैं। कभी-कभी ये जो स्टिप्यूल्स होते हैं वो एक दूसरे से संयुक्त यानी फ्यूज्ड होकर के स्टेम के चारों ओर एक सिथ लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं। गैलियम आदि में स्टिप्यूल्स बड़े व पत्ती के समान होते हैं, right. So student vegetative character के अंदर हम लोगों ने हैबिट को मेंशन किया, रूट को मेंशन किया, स्टेम और लीफ के बारे में डिस्कस किया। अब हम डिस्कस करेंगे फ्लोरल कैरेक्टर के बारे में। हेडिंग डाल लीजिए स्टूडेंट फ्लोरल कैरेक्टर, यानी कि अब हम डिस्कस करेंगे पुष्पीय लक्षण के बारे में, जिसमें सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इनफ्लोरेसेंस यानी पुष्पक्रम के बारे में। अगर आप लोग इस वर्ड को स्प्लिट करें, पुष्पक्रम यानी कि पुष्पों का क्रम, एक प्लांट पर बहुत सारे फ्लावर पाए जाते हैं तो उनका क्रम कैसा है, उनका सीक्वेंस या अरेंजमेंट कैसा है, उसी को कहा जाता है इनफ्लोरेसेंस। तो इसमें आपको लिखना है कि इसमें जो इन्फ्लोरेसेंस होता है वो प्राय साइमोस टाइप का होता है, यह डाइचेजियल भी होता है या पेनिकल या साइम होता है, राइट। Family Rubiaceae के अंदर अगर हम फ्लावर के बारे में डिस्कस करें तो सिमेट्री के बेस पर अगर देखा जाए तो ये एक्टिनोमॉर्फिक होते हैं, हर्मेफ्रोडाइट होते हैं, यानी कि इसमें जो मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स होते हैं दोनों एक ही फ्लावर पर प्रेजेंट है।
फ्लावर जो होता है वो कंप्लीट होता है, यानी कि चारों वोल्स इसमें प्रेजेंट रहती है, इसेंशियल और एसेंशियल चारों वोल्स इसके अंदर प्रेजेंट रहती हैं। इपीगाइनस होता है, ई ब्रेक्टिएट होता है, यानी कि इसमें जो ब्रेक्ट है वो एब्सेंट होता है। इसके बाद जो फ्लावर होता है वो टेट्रामेरस होता है और पेंटामेरस भी होता है। कभी-कभी जो फ्लावर होता है वो यूनिसेक्सुअल होता है, जैसे फॉर एग्जांपल कॉर्पोस्मा, तथा एक जाइगोमॉर्फिक भी होता है, जैसे फॉर एग्जांपल हेनिक्यूरिक भी हो सकते हैं। फ्लावर को डिस्कस करने के बाद अगर हम इसमें कैलिक्स के बारे में डिस्कस करें तो प्राय इसमें पाँच सेपल्स होते हैं, कभी-कभी चार भी होते हैं, और ये प्राय जो होते हैं आपस में फ्यूज रहते हैं, यानी गैमोसेपलस कंडीशन पाई जाती है। तथा इसमें जो एस्टिवेशन पाया जाता है वो वेलवेट एस्टिवेशन देखने को मिलता है। मुसेंडा आदि में इसमें जो सेपल्स होते हैं वो पत्ती के समान कलर्ड हो जाते हैं। कैलिक्स को डिस्कस करने के बाद अगर हम कोरोला के बारे में डिस्कस करें तो इसमें प्राय जो होते हैं वो पाँच पेटल्स होते हैं, कभी-कभी चार होते हैं, और ये जो पेटल्स है आपस में फ्यूज रहते हैं, यानी कि गैमोपेटलस कंडीशन पाई जाती है। ट्यूबुलर होते हैं, कंपेनुलेट होते हैं, रोटेटेड होते हैं। इनमें कॉन्टोर्टेड और ट्विस्टेड या फिर वेलवेट एस्टिवेशन देखने को मिलता है। अगर हम एंड्रोशियम के बारे में डिस्कस करें तो इसमें जनरली पाँच या कभी-कभी चार स्टेमेंस पाए जाते हैं, और ये स्वतंत्र यानी कि फ्री और पॉलीएंड्रस कंडीशन इसमें पाई जाती है, तथा ये दलग्न यानी इपीपेटलस होते हैं, अर्थात पुंकेसर जो होता है वो कोरोला नलिका के गर्दन पर इंसर्टेड होते हैं। ये स्टेमेंस जो होते हैं वो पेटल्स के अल्टरनेट होते हैं। इनमें जो एंथर लोब होता है वो बाइसेल्ड व इंट्रोस तथा लंबी दरारों द्वारा फटने वाला होता है। एंड्रोशियम को डिस्कस करने के बाद अगर हम गाइनोशियम के बारे में डिस्कस करें तो गाइनोशियम बाइकार्पेलरी सिनकार्पस कंडीशन पाई जाती है। ओवरी जो होती है वो इंफीरियर बाइलोक्यूलर होती है और प्रत्येक लोक्यूल में एक या दो ओव्यूल पाए जाते हैं। ओवरी में जो प्लेजेंटेशन पाया जाता है वो एक्साइल होता है। इसके कुछ पौधों में जैसे फॉर एग्जांपल गार्डेनिया में प्राय ओवरी जो होती है वो यूनिलोक्यूलर होती है और उसमें पैराइटल प्रेजेंटेशन देखने को मिलता है। स्टाइल और स्टिग्मा जो होते हैं वो सरल यानी सिंपल होते हैं। फ्रूट की बात करें तो इसमें ड्रूप व कैप्सूल बेरी होता है। शीड की अगर हम बात करें तो इसमें जो शीड होते हैं वो प्राय छोटे यानी स्मॉल होते हैं, कभी-कभी विंग्ड यानी पंखयुक्त होते हैं तथा भ्रूणपोष यानी एंडोस्पर्मिक होते हैं। पॉलिनेशन इसके अंदर इंसेक्ट के द्वारा होता है, यानी कि इंसेक्ट के थ्रू पॉलिनेशन इसमें कंप्लीट होता है। और ये इसका फ्लोरल फॉर्मूला है जिसमें आप लोग सिंपली देख सकते हैं एक्टिनोमॉर्फिक, बाइसेक्सुअल, कैलिक्स में जो सेपल्स की संख्या है उसमें पाँच से चार और कोरोला में जो पेटल्स की संख्या है वो पाँच से चार, और इसमें जो एंड्रोशियम में स्टेमेंस की संख्या वो पाँच से चार हो सकती है, और बाइकार्पेलरी कंडीशन है गाइनोशियम में, वो आप लोग सिंपली देख सकते हैं। तो इसी के बेसिस पर यहाँ पर फ्लोरल फॉर्मूला दिया गया है, राइट। फाइनली स्टूडेंट, अब हम डिस्कस करेंगे फैमिली रूबिएसी के इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बारे में। कई बार एग्जाम पेपर में शॉर्ट क्वेश्चन में भी पूछा गया है फैमिली रूबिएसी के इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बारे में। तो इसमें आपको चार इकोनॉमिक वैल्यू के जो प्लांट है उनका बोटेनिकल नेम आपको याद रखना पड़ता है। जैसे नंबर फर्स्ट पर आता है सिनकोना क्यूनेन, सिनकोना कैलिसिया। इस वृक्ष की जो छाल होती है, जो बार्क होती है, उससे मलेरिया बुखार के लिए क्विनेन नामक एक मेडिसिन यानी औषधि प्राप्त की जाती है। Number second coffee, coffee arabica. इस पौधे के बीजों से कॉफ़ी प्राप्त की जाती है जो कि पेय पदार्थ के रूप में प्रयोग की जाती है। हल्दू, अदिना कॉर्डिफोलिया। इस वृक्ष की जो लकड़ी होती है, जो वुड होती है, वो इमारत, फर्श या रेल के डिब्बों आदि बनाने में उपयोगी होती है। नंबर फोर पर आता है कदम।
इस पौधे के जो फल होते हैं, जो फ्रूट होते हैं, वो खाने योग्य होते हैं, एडिबल होते हैं तथा ये सुनहरे कत्थई रंग के पुष्पों के लिए उगाए जाते हैं। नंबर फाइव पर आता है जिलपाई, टॉर्च ट्री। यह भी ऑर्नामेंटल यानी कि सुंदरता के लिए उगाया जाता है। इसके बाद मंजीत, रूबा कॉर्डिफोलिया। इस पौधे की जो जड़ों से एक प्रकार का रंग प्राप्त किया जाता है, राइट। नंबर सेवन पर आता है पापरा, यानी आपको लगभग चार याद करने हैं। यहाँ पर सेवन इकोनॉमिक वैल्यू के प्लांट का नेम आपको दिया गया है, लेकिन आप लोग चार याद कर सकते हैं जो भी आपको याद हो। गार्डिया लेटिफोलिया, यह पौधा जो होता है वो हेज के रूप में उगाया जाता है। तो चार इकोनॉमिक वैल्यू के प्लांट आपको याद रखने चाहिए, स्पेशली सिनकोना के बारे में, जिससे कि मेडिसिन प्राप्त किया जाता है। कदम के बारे में आप ये आप लोग याद रखते थे, और कॉफ़ी। तीन तो डेफिनेटली आपको याद रहेंगे, चौथा आप लोग चाहे हल्दू को याद कर लो या जिलपाई को याद कर लो, यानी कि चार इकोनॉमिक वैल्यू के प्लांट आपको याद रखने पड़ेंगे। उम्मीद है स्टूडेंट आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। कोई भी अगर आपको डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप लोग पूछ सकते हैं। मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, tata.